राम राम जी। Education Knowledge TV में देवपाल आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। कैसे आप सभी? हरियाणा सरकार का तोहफा जेबीटी अध्यापक, आज की बड़ी खबर आप सभी के लिए लेके आया हूँ 10 जनवरी 2019। अगर आप जेबीटी अध्यापक हैं या फिर जेबीटी अध्यापक लगना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब और बेल के आइकन को दबा लीजिए। हर रोज आपके लिए जॉब से रिलेटेड, शिक्षा से रिलेटेड वीडियो आती रहती है जो कहीं ना कहीं हेल्पफुल साबित जरूर होती है। वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा, इससे हमें थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है। आपको लेके चलता हूँ आज की मुख्य खबर की तरफ। यहाँ पे आप देख सकते हैं, एड होक जेबीटी को डेढ़ साल बाद एक समान सैलरी मिली, अब एरियल लटका। दिसंबर 2017 में सरकार ने प्रदेश भर में एड होक बेक पर किए थे नियुक्त जेबीटी। विभाग में एड होक जेबीटी को दो साल बाद एक समान सैलरी मिल गई है। पहले यह कुछ टीचर्स को विभाग इक्कीस हज़ार सैलरी दे रहा था तो कुछ को छब्बीस हज़ार सैलरी दी जा रही थी। अब विभाग ने सभी को एक समान सैलरी देना शुरू कर दिया है। अब जहां एक समान सैलरी मिलना शुरू हुई है तो कुछ जेबीटी का दो साल का एरियल लटक गया है। अब टीचर्स की तरफ से एरियल देने की मांग उठने लगी है। दरअसल दिसंबर 2017 में सरकार ने प्रदेश में एडहोक वेज पर जेबीटी नियुक्त किए थे। अम्बाला में करीब 38 जेबीटी एडहोक पर तैनात है। प्रदेश भर के कई जिले ऐसे थे जहां पर एडहोक जेबीटी को छब्बीस हज़ार रुपये एक समान मासिक वेतन मिल रहा था, जबकि अम्बाला में कई एडहोक जेबीटी ऐसे हैं जिन्हें इक्कीस हज़ार सात सौ पंद्रह रुपये मासिक वेतन मिल रहा था, कुछ को छब्बीस हज़ार रुपये। वहीं कोर्ट के निर्देश का हवाला देते हुए हायर कैट एलिमेंट्री एजुकेशन ने प्रदेश को सभी डीओ को जुलाई 2018 में तुरंत प्रभाव से एक समान छब्बीस हज़ार रुपये मासिक वेतन देने के निर्देश दिए थे। अधिकारियों ने अब दिसंबर माह में सभी एडहोक जेबीटी को छब्बीस हज़ार रुपये सैलरी देना शुरू कर दिया है, मगर अब जेबीटी का डेढ़ साल का एरियल विभाग के पास पेंडिंग पड़ा है। जिला मौलिक शिक्षा अधिकारी रमेश कुमार ने कहा है कि जिन एडहोक जेबीटी का एरियल बकाया है उन्हें एरियल देने के लिए उच्च अधिकारियों को लिखा गया है। तो जो जेबीटी लगे हुए थे उन सभी के लिए खुशखबरी है, उनको अब एक समान वेतन दिया जाने लगा है। इस वीडियो का लिंक सभी जेबीटी भाइयों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। अगर आप भी लगते हैं तो आपको भी अब एक समान ही वेतन दिया जाएगा। बड़ी खबर थी आप सभी के साथ शेयर करनी थी, आप लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।